Hello students, basic maths की वीडियो सीरीज़ में हम नेक्स्ट वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं fractions का multiplication and division. Last video में हमने fractions के एडिशन और सब्ट्रैक्शन के बारे में सीखा है और उससे पहले इस वीडियो सीरीज़ में हमने एलसीएम, एचसीएफ और basic addition, multiplication, division etcetera सीखे हैं। अब हम fractions को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं और डिवाइड करते हैं वो देखते हैं। सपोज़ हमारे पास एक फ्रैक्शन है फाइव बाई सेवन और आपसे कहा जाए कि फाइव बाई सेवन को आप टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करें तो मल्टीप्लाई करना fractions का बहुत इजी है। मल्टी एडिशन और सब्ट्रैक्शन जैसा डिफ़िकल्ट टास्क ये बिल्कुल भी नहीं है। आपको क्या करना है, ओनली सिंपल सी बात है, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर दें और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर दें। तो फाइव टू ज़ा टेन, सेवन थ्री ज़ा twenty one, as easy as that, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। अगर आपसे कहा जाए कि आप five by two into nine by three करें तो क्या करेंगे, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है। आप चाहें तो इसको थोड़ा ऐसा भी लिख सकते हैं कि five by two into seven by fifteen है सपोज, ये आपसे पूछा जाए तो एक तरीका तो है कि आप इसको मल्टीप्लाई कर दें, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, ठीक है, ये आंसर तो सही है। बाकी आप इसको थोड़ा अगर शॉर्ट करना चाहें तो पहले फाइव और फिफ्टीन में फाइव कॉमन आ रहा है तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आ जाएगा, तो ऊपर रह जाएगा ओनली वन, तो आप डायरेक्ट लिख भी सकते हैं सेवन अपॉन सिक्स के ऊपर ऊपर तो रहेगा one into seven, one equal to seven और नीचे हो गया two into three equal to six, क्योंकि फाइव और फिफ्टीन आपस में डिवाइड हो रहे हैं ना, एक दूसरे को डिवाइड कर रहे हैं, कॉमन फैक्टर आ रहा है इसमें, तो फाइव थ्री या फिफ्टीन से कट हो जाएगा ये, ठीक है। इसी तरह से आपको अगर क्वेश्चन ये दे दिया जाए five by three into two by four into one by seven, तो आप क्या कर सकते हैं, ऊपर ऊपर वाले को मल्टीप्लाई कर दो, नीचे नीचे वाले को मल्टीप्लाई कर दो, तो फाइव टू ज़ा टेन, टेन वन ज़ा टेन ना, फाइव टू ज़ा टेन हो गया, टेन वन ज़ा टेन हो गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर। तो इस तरीके से इसको सॉल्व किया जा सकता है। तो मल्टीप्लिकेशन के लिए तो ये तरीका है, सिंपल सा है। अब डिवाइड के लिए क्या करें, जैसे आपसे कह दिया जाए कि सेवन बाई टू में आप डिवाइड करें थ्री को, थ्री बाई फाइव को, तो डिवाइड करने में सिंपल सा आप मेथड यूज़ कर सकते हैं कि डिवाइड को भी आप मल्टीप्लिकेशन जैसा ही समझें, बस फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर एक्सचेंज कर दें, यानी कि इस डिवाइड को आप मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट कर दें, बस थ्री बाई फाइव को आप फाइव बाई थ्री बना दें।
ठीक है, तो क्या होगा फाइनल आंसर इसका, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव अपॉन टू थ्री ज़ा सिक्स। ठीक है, एक और एग्जांपल देखते हैं। मान लो आपसे कहा जाए four by nine divided by two by seven, तो आप क्या करेंगे, सिंपल सा मेथड है, डिवाइड को तो मल्टीप्लाई बना दें और ये वाली वैल्यूज़ को एक्सचेंज कर दें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को। अब क्या होगा, फोर टू से टू टाइम्स कटेगा, ऊपर की वैल्यू आएगी टू सेवन जा फोर्टीन और नीचे की वैल्यू आएगी नाइन, तो फाइनल आंसर आ जाएगा फोर्टीन बाई नाइन। अब आपको एक और तरह से कभी-कभी क्वेश्चन मिल सकता है, जैसे आपको ये कहा जाए कि five by three divided by two by four, है ना, डिवाइड का साइन वो वाला बनाने की जगह ऐसा बना दिया जाए, तो आपको ये देखना है कि अगर इस तरीके से ब्रैकेट लगे हुए हैं, ऊपर का ब्रैकेट अलग, तो फाइव बाई थ्री एक अलग वैल्यू है, टू बाई फोर एक अलग वैल्यू है, तो इसका मतलब यही है कि फाइव बाई थ्री में टू बाई फोर को डिवाइड करना है, तो इसकी सिंपल सी वैल्यू हो गई five by three into four by two, यानी कि जो नीचे ही नीचे वाली वैल्यू है वो ऊपर चल जाएगी और थर्ड वाली वैल्यू सेकंड से मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो फाइनल आंसर आ जाएगा टेन बाई थ्री। लेकिन सपोज ये ब्रैकेट कुछ इस तरह के से होता, five by three by four, अगर ऐसे लिखा हुआ है तो ये कुछ इंडिकेट अभी तक नहीं कर रहा, इससे हम प्रॉपर रिजल्ट नहीं निकाल पाएंगे। तो इसमें दो सिनेरियो बन सकते हैं, एक तो ये वाला कि इसको हम ये समझें और एक ये कि इसको हम ये समझें। ठीक है, इसमें एम्बिग्यूटी है, इसके मल्टीपल आंसर्स हो सकते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन आपसे कोई पूछेगा तो आप उससे कह, कह सकते हो कि इसका आंसर अभी मैं फ़िलहाल नहीं दे सकता, आप इसको प्रॉपर क्वेश्चन बनाओ। तो प्रॉपर क्वेश्चन कब बनेगा, जब या तो थ्री बाई फोर पे ब्रैकेट आए या फाइव बाई थ्री पे ब्रैकेट आए, तब हमें पता चलेगा कि एक्चुअल में न्यूमरेटर कौन है और डिनोमिनेटर कौन है। सपोज अब ये क्वेश्चन पूछने के बाद उन्होंने एक ब्रैकेट लगा दिया नीचे की साइड, तो ये क्या बन गया five by three by four, यानी फाइव में थ्री बाई फोर को डिवाइड करना है, तो ये फ्रैक्शन बन गई हमारी ऐसी five divided by three by four. तो ये कैसे कन्वर्ट होगी, five into four by three, तो answer will be twenty by three. तो आंसर इसका हो जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री। लेकिन सपोज उन्होंने ऐसा कह दिया कि नहीं हम ये पूछना चाह रहे थे, तो ये क्वेश्चन बन गया five by three divided by four. ठीक है, फोर के नीचे कुछ नहीं है तो डिनोमिनेटर हम हमेशा वन मान सकते हैं, तो इसका आंसर बनेगा five by three into one by four, तो आंसर बन गया फाइव बाई ट्वेल्व। तो देखो ना ब्रैकेट की पोजीशन से कितना डिफरेंस आ गया, फाइव बाई ट्वेल्व एक अलग वैल्यू आ गई, ट्वेंटी बाई थ्री एक अलग वैल्यू आ गई, है ना। तो इस तरीके से डिवाइड थोड़ा सा ट्रिकी होता है, अदरवाइज आप ऐसा मानो डिवाइड करने के लिए बस हमें ऐसा करना है कि डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई का साइन करना है और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को आपस में एक्सचेंज करना है। इसकी एक और क्वेश्चन से प्रैक्टिस करते हैं। मान लो आपको ऐसा दिया हुआ है seven by two by three, ठीक है, कहीं ब्रैकेट नहीं दिया हुआ तो आप नहीं समझ पाओगे, लेकिन सपोज ब्रैकेट ऊपर दे दिया तो इस ये किस में कन्वर्ट हो गया, सेवन बाई टू न्यूमरेटर है और डिवाइड डिनोमिनेटर है थ्री, तो नीचे कुछ नहीं दे रखा तो वन मान लेंगे, तो ये वैल्यू आ जाएगी seven by two into one by three, that is seven by six, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन ऐसा होता seven by two by three, तो इसको सबसे पहले ऐसे कंसिडर करेंगे seven divided by two by three, कुछ नहीं है तो नीचे वन मान लिया हमने। अब seven by one into three by two, multiply में कन्वर्ट कर रहे हैं ना डिवीज़न को, तो अपन डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर को एक्सचेंज करेंगे तो आंसर आएगा ट्वेंटी वन बाई टू। तो ये कुछ बेसिक तरीके हैं जिनसे अपन Multiplication और Division जो fractions के हैं उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। I hope आपके लिए वीडियो यूज़फुल रहा है। Thank you.